आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में अगर देखें तो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, सबसे पहले क्वेश्चन को समझते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या कह रहा है कि a ball is drop on the floor from a height of 80 metre, ठीक है, rebounds to a height of 20 metre. 80 metre height से हमको उसको ड्रॉप किया गया तो वो 20 मीटर रिबाउंड कर रहा है, ठीक। If the ball is in contact with the floor for 0.1 second, क्या कर रहा है, 0.1 सेकेंड के लिए वो कॉन्टैक्ट में रहा, ठीक है, ग्राउंड से, तो average acceleration during contact is, तो हमारा एवरेज एक्सेलरेशन क्या होगा इसके ड्यूरिंग दिस कॉन्टैक्ट, ओके। तो आप यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे मान लेते हैं ये एच हाइट ऊपर से हमारा क्या है, एच का वैल्यू 80 मीटर दिया हुआ, ठीक। 80 मीटर से हमारा यहाँ पे क्या किया गया, इसको ड्रॉप किया गया, ठीक। तो उसके बाद रिबाउंड होके कहाँ तक गया, रिबाउंड होके ये फिर से 20 मीटर तक गया, ठीक। ये हमारा 20 मीटर तक गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो हो गया हमारा कि जैसे मान लो यहाँ पे वेलोसिटी भी हो गया, ठीक, और ये जो हमारा 20 मीटर तक रिबाउंस करके गया, तो हमको पूछ रहा है एवरेज एक्सेलरेशन। तो एवरेज एक्सेलरेशन मतलब क्या हुआ, एवरेज एक्सेलरेशन क्या होगा, average acceleration is equal to जो हमारा फोर्स लगा, फोर्स लगा अपॉन हमारा टाइम जो लगा, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा average acceleration force upon time. ये, ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया इम्पल्स, ठीक है। तो इम्पल्स चेंज इन इम्पल्स लेंगे, इसका डेल्टा लेंगे, ठीक, डेल्टा। तो अब एवरेज एक्सेलरेशन अगर ऐसे देखें तो एवरेज एक्सेलरेशन क्या लेंगे हम, delta V change in velocity upon time, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे मान लेते हैं v है और जब रिबाउंड होने लगा तो यहाँ पे वेलोसिटी हो गया v डैश, ठीक है। तो हमारा जो हो जाएगा चेंज इन वेलोसिटी, तो अभी यहाँ पे v वेलोसिटी इधर है और रिबाउंड होके अपोजिट में वेलोसिटी चला गया, ठीक। तो चेंज इन वेलोसिटी क्या होगा, फाइनल वेलोसिटी मतलब हमारा initial velocity minus final velocity, मतलब ये हमारा v माइनस माइनस v डैश, ये अपोजिट में है तो ये अपोजिट डायरेक्शन में है, अपॉन टाइम हो जाएगा t, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा v plus u upon time, time कितना हो जाएगा, टाइम दिया हुआ 0.1 सेकेंड, ठीक। तो ये 0.1 सेकेंड, तो इसका मतलब 10 इंटू यू प्लस we, ये हमारा हो जाएगा एवरेज एक्सेलरेशन, ठीक। अब हमको इसके लिए क्या चाहिए, u और v चाहिए, ये इक्वेशन 1 मान लो, ठीक। अब u और v चाहिए तो 80 मीटर मतलब 80 मीटर हाइट से यहाँ फेंका गया तो वेलोसिटी के लिए क्या लगाएंगे, v स्क्वायर बराबर क्या होगा, u square plus two g h, क्या है, एक्सेलरेशन जी है, ठीक है, नीचे की ओर। तो यहाँ पे अगर देखें तो हमारा velocity v, v square equal to U square, तो यू तो जीरो था, मतलब सिर्फ जो है उस वहाँ से ड्रॉप किया गया, तो यहाँ पे यू हमारा जीरो था, ठीक। तो ये क्या हो गया टू, जी का वैल्यू मान लो 10 ले लिए, ठीक, और एच का वैल्यू 80 दिया हुआ है, तो ये हो गया 80। तो v स्क्वायर इक्वल टू क्या हो गया हमारा 1600, ठीक है। तो यहाँ से v इक्वल टू आ गया हमारा 40 मीटर पर सेकेंड, ठीक।
और हम बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे अगर देखें तो मैक्सिमम हाइट कहाँ तक जा रहा है, ट्वेंटी मीटर तक, ठीक। तो यहाँ पे देखें तो यहाँ पे वेलोसिटी हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। तो इसके लिए लगाएंगे तो जीरो स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, इनिशियली हमारा वी डैश का स्क्वायर और उसके बाद यहाँ पे माइनस टू, क्योंकि जी नीचे लग रहा है जा रहा है ऊपर, ठीक। तो यहाँ पे two into G into H, height कितना है ट्वेंटी मीटर, तो वी डैश स्क्वायर हमारा कितना आ गया, ये आ गया हमारा ये फोर हंड्रेड, ठीक है। तो वी डैश बराबर क्या हो गया हमारा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, ठीक। तो अब यहाँ पे अगर ये वी, वी डैश, ये वी डैश और यू का वी का वैल्यू रख दो, ये हमारा वी डैश था, ठीक। तो एवरेज एक्सेलरेशन क्या हो गया, अब एवरेज एक्सेलरेशन हो गया टेन इंटू और दोनों को जोड़ दो ट्वेंटी प्लस फोर्टी यानी सिक्सटी, तो ये कितना आ गया six hundred metre per second square, okay. तो ये हमारा आ गया average acceleration six hundred metre per second square, यानी ऑप्शन अगर चूज करें तो कौन सा ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो गया, ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।